दूरी बनाये रखें, अच्छी बात है जे भारत, जे हिंद, हैश्टाइक फ्लैटन दकर तो आज हम जानेंगे कि पैंडेमिक क्या होता है, लोकल स्प्रेड क्या होता है, इंटरनेशनल स्प्रेड क्या होता है और hashtag flatten the girl उसे चल रहा market में या फिर social media पर चल रहा हो क्या है तो pandemic slow or fast क्या होता है ये हम जाना चाहते है आज कैसे होता है और इसका मतलब क्या है ठीक है तो जो लाल डॉट है वो infected या संक्रमित को दर्शार रहा है जो हरा डॉट है वो स्वस्त या हेल्दी लोगों को दर्शार है तो ये मैंने केस एक पिच्चर से बनाया है फास्ट पेंडेमिक ठीक है इसमें जो ये डोर टाइप जो बनाया है उपर इसका मतलब है शेरिंग और पीपल यानि लोगों का आपस में मिलना शेरिंग और स्टफ लोगों का एक दूसरे के साथ समान बाटना लोगों का एक दूसरे में घर जाना और दूसरे के घर से अपने आपको वापस देने की कोशिश करना वो सब ठीक है पीपल मूविंग लोगों का आपस में दूसरे के पास मिलना और बहार जाना और बहार जाके infection फिराना वगएर वगए जैसी चीज़ें इसके अंदर सब कुछ आ जाता है आपका पतंग उडाने से लेकर छट पे किसी का अगर घूमना अगर छट पे कोई घूम रहा है उसने आकाश की तरह देखा और जोर से छीक मारी और वो छीक का कुछ ना कुछ शेर होने के chances हो यह उसको दर्शाता है यह बिलकुल उसका opposite है बिलकुल उसका विपरीत है इसमें कहा गया है all isolation no sharing of goods nothing 0% interaction 0% direct interaction मतला बहार से कोई interaction नहीं है आपका आप अपने रूम में बैठे आप अपने कमरे में बैठे आपका किसी और से interaction नहीं है लब संक्रमित था वो उसको infection था वो मिलता है दूसरे से वो metro में चड़ता है या किसी भी public space जैसे यह public space है वो किसी भी metro या public space में जाता है तो अपने वज़े से वो पूरे department को या पूरे लोगों को संक्रमित कर सकता है ऐसे में यह सारा area infected होगा बड़ी जल्दी से अब क्य अगर यहां से कोई व्यक्ति इधर आता है और वो संक्रमित होता है तो वो इन सब को भी संक्रमित करेगा वो अपने घरवालों को भी संक्रमित करेगा और आसपास कि अगर वो office जा रहा है मानने ते अगर यह office है या उसका घर है या कोई भी जगा है वहां पे वो लोगों कहते हैं जहाँ पे लोगों का आपस में मिलना और समान शेयर करना या समान एक दूसरे में बाठना या कुसी भी तरीके का इंटरेक्शन है जिसमें वो डारेक्ट इंवाल्ड है संक्रमित लोगों से या फिर नॉर्मल लोगों से उससे पूरी सोसाइटी के अंदर कर रहे हैं अब यह सारे सब तो अगर यह बूसलेंशन वाड में रखा गया है तो उनके बीच में interaction ज़रा भी नहीं है यह सब मैंने बंद किये वे रास्ते हैं अगर इनका इनसे interaction नहीं होगा तो virus यहां से यहां फैल नहीं पाएगा और मालेदे किसी भी तरीके से एक कभी अगर isolation से भार थोड़ा सा भी वाइरस चला गया और वो संक्रमित होता है क्योंकि यह सारा area closed है तो virus फैलने की chances जो है बाकी सब में बहुत जादा reduce हो जाते हैं ठीक है इसको हम graphically कैसे plot करते हैं इसको हम graphically ऐसे plot करते हैं तो यह fast pandemic है यह slow pandemic है fast pandemic में देखा जा रहा है कि public spaces में लोग घूम रहे हैं जल्दी से जल्दी virus फैल गया और पूरे area को उसने virus ने अपनी चपेट में ले लिया उस situation के अंदर कम समय में ज़्यादा cases बनेंगे एक cycle क्योंकि 14 दिन का होता है तो 14 दिन बाद एकदम से बहुत सारे cases इमर जोंगे और ऐसे में ये cases जैसे मैंने यहाँ पर एक number लिया West में तो इससे ज़्यादा हालत खराब है West में तो 600 cases एक एक दिन में बन रहे हैं और वो stage 3 में जा चुके हैं तो उसके अंदर 1000 cases एकदम से जटके से बन जाते हैं और ये 15 दिन के cycle में मैंने रखा है 14 दिन का वैसे cycle है 15 दिन एक extended दिन पर रख रहे हैं आदे महीने के अंदर अंदर approximately बड़े जल्दी से cases बन जाते हैं तो ये situation इसको दर्शाती है fast pandemic को ये situation है ऐसे में क्या होता है ऐसे में एकदम से लोगों के बढ़ते ही आपके जो घरों में जो मतलब आपके hospitals, isolation wards है ventilators वगरा वगरा जैसी जगह है वहाँ पे मामारी फैल जाती है मतलब वहाँ पे लोगों का पहुंचना और उनको एक particular ward में रखना मुश्किल हो जाता है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं तो उसके लिए availability लोगों की reduce हो जाती है के हिसाब से नहीं है ये kink मैंने यहाँ पर नहीं बनाया तो ये kink बना देते हैं यहाँ ठीक है तो ये कुछ ऐसा साय है ठीक है तो 15 दिन की cycle के अंदर 15 दिन के अंदर अंदर cases कितने चड़े 300 के आसपास क्योंकि लोग एक दूसरे से आपको handle करने में आसानी हो जाती है तो ये case fast pandemic है जहाँ पर लोग आपसे मिल रहे थे ये इसको दर्शाता है ये case slow pandemic है ये इसको दर्शाता है तो इसलिए हमें कहा गया है कि आपस में ना मिलें ताकि जितना कम हम एक दूसरे से मिलेंगे उतने कम cases बनेंगे और उतना ही आसानी से प्रशासन इस situation को handle कर पाएगा ठीक है अब fast pandemic के अंदर जैसे मैंने कहा कि बहुत सारे लोग संक्रमित हो गए अब बहुत सारे लोग संक्रमित हो गए इन सभी लोगों को यहाँ पर जगा चाहिए यह सभी जगाएं क्या है यह hospitals हैं जो यह squares हैं यह सब hospitals हैं isolation wards है, ventilator है यह available yet limited infrastructure यानि जितना भी infrastructure हमारे पास पड़ा हुआ है वो सब limited है यह सब दर्शार है अब इनके अंदर already आप से पहले कुछ लोग और भी होंगे जिनको isolation ward की जुरुत होगी में रखा गया होगा या उनको पहले से ventilators वगारा जैसी चीज़े दी गई होगी अब अगर यह लोग आते हैं जिनको coronavirus उनको positive आ गया है अब यह लोग आते हैं यह तो यह लोग अपनी अपनी जगा घेरेंगे इनकी जगा घेरने से यह सारे जो कितने बनाएं मैंने एक दो तीन साथ छार पांच शें तो ये सारे लोग हमने कहा कि ये सब के सब जितने भी भार से एक्स्टर जो थे केसिज उन लोगों को हमने इसमें रखा situation ward में रखा, isolation ward में रखा, लेकिन होगा क्या कि ये किसी तरीके से मान लेते हैं इन्होंने ज़्यादा पैसे दिये, इसमें काला बजारी वाली चीज़े जरूर आ जाती है क्योंकि इन लोगों को अपनी सुरक्षा पहले चाहिए, तो ये लोग private hospitals को पैसा ज़्यादा चड़ाएंगे अपने आपको सेफ करने के चक्कर में, इस चक्कर में black marketing शुरू हो जाती है और प्रशासन यहाँ पे lose होना शुरू हो जाता है ऐसे में जो ये बचेवे cases हैं, ये कहा जाएंगे कोई नहीं जानता क्योंकि ये fast pandemic वाले हैं, ये बिचारे वहीं के वहीं रुख जाएंगे, यहाँ पे भारी, hospitals के भारी उनको रुखना पड़ेगा प्रशासन को उनको मदद करनी पड़ेगी, किसी तरीके से कोशिश करते रहेंगे लेकिन अगर ये बाहर हैं, तो ये कुछ और को भी वायरस पहुंचा सकते हैं इन्हें हम isolation ward में कैसे डालेंगे, ये situation create हो जाती है अगर fast pandemic case होता है जो हम नहीं चाहते हैं अपने देश में, ठीक है, अब ऐसे में, जो जिसकी अगर मानने ते death हो जाती है कुछ लोगों की death हो जाती है, तो उसके बाद वो case, वो bed खाली मिलेगा उस bed को फिर isolate करना पड़ेगा, उस bed को isolate करके उसे सारा wash करना पड़ेगा, ताकि नया case उसमें आ सके अब यह हम यह भी नहीं कह सकते हैं, जो leave करा है, जिसकी death होई है, वो जादा, उतना जादा संकर में था, जितना यह है इसकी हो सकता है, किसी और वज़े से भी death होई हुई हो, क्योंकि इसको कोई और बिमारी भी हो साथ में, तो यह सारी situation, हमारा सारा infrastructure वो यहाँ पर fail हो जाता है, इसी situation में, इसलिए कहा गया है कि घर में रुकें, घर में एक दूसरे से distance बनाये रखें, एक दूसरे distance बनाये कें, ताकि fast pandemic case ना हो, ठीक है, और यह slow pandemic case चाहिए, इसलिए जो slow pandemic case होगा, जिसमें कम लोग आपस में संकर मिता हैं, इन लोगों के लिए हर एक के पास एक bed available है, तो कितने हैं यह, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस cases मैंने जैसे आपर दिखाने की कोशिश करी है, demonstrate करने की कोशिश करी है, तो यह 10 bed हमार पास available है, उसके बाद भी कुछ bed बचते हैं, तो यह लोग ठीक होते हैं, और यह लोग भार जाते हैं, यह लोग जो ठीक होके भार निकलेंगे, ग्रीन डॉट से मैंने दिन को दर्शाया, यह healthy लोग है, यह लोग भार जाएंगे, तो और जो संक्रमित होंगे, इस time period के अंदर, पहले time period के अंदर कम संक्रमित होंगे, उसके बाद ज़्यादा संक्रमि में रोकें, भार ना निकलें, और अपने चीज़ें दूसरों के साथ शेयर ना करें, इसी प्रोसीजर से संक्रमित रोका जा सकता है, और इसी प्रोसीजर से हमारा इंफुर्ण